नमस्कार, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा channel khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपने अब तक अगर मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आपसे एक गुजारिश कर रहा हूं। शुरू में आपको मैं एक तस्वीर दिखाता हूं या कहें दो बयान दिखाता हूं, एक कैंपेन दिखाता हूं, लेकिन इस कैंपेन को आप एक न्यूट्रल नज़रिए से देखिएगा। आप किसी पार्टी के सपोर्टर बन के मत देखिएगा, एक न्यूट्रल भारतीय की तरह देखिएगा। ये आपके सामने है। ये दो कैंपेन है आप कहें या दो जो तस्वीरें हैं, एक है कांग्रेस का बयान और एक है बीजेपी का कैंपेन। कांग्रेस के कैंपेन में है कि मोदी ओबीसी नहीं है और बीजेपी कह रही है कि अगले पाँच साल में इस देश में बहुत महत्वपूर्ण फैसले होने हैं और जिसकी रूपरेखा एक तरह से कह रही है कि अगले बीस से तीस दिन में बनानी है और आपके सामने रखनी है। अब आप मुझे ये बताइए कि आप न्यूट्रल अगर हैं, आप किसी पार्टी से एसोसिएटेड नहीं हैं, तो जब आप वोट देने जाएंगे तो इन दोनों में से कौन सी बात आपको ज़्यादा महत्वपूर्ण लगती है, ज़्यादा अपीलिंग लगती है या ज़्यादा कारगर लगती है? I am sure आप में से ज़्यादातर लोगों को इस बात पे ज़्यादा ध्यान आकर्षित होगा कि अगले पाँच साल में क्या-क्या रोड मैप है इस देश के लिए, बीजेपी क्या करने वाली है और अगले पंद्रह बीस से तीस दिन में उसका रोड मैप आपके सामने रखने वाली है। और कम लोग ऐसे होंगे जिन्हें ये फ़र्क पड़ेगा इसके सामने कि मोदी ओबीसी हैं या नहीं है। क्योंकि मोदी ओबीसी हैं या नहीं है, इससे मेरे घर में ये फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरे बच्चे को नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, या महंगाई कम होगी या नहीं होगी, या मेरी आर्थिक स्थिति बदलेगी कि नहीं बदलेगी, बल्कि इससे फ़र्क पड़ेगा कि सरकार अगले पाँच साल में क्या कदम उठाने का वादा कर रही है, क्या रोड मैप दिखा रही है हमें, क्या सपने दिखा रही है। यही होगा ना। यही बेसिक फ़र्क इस वक्त मुझे कांग्रेस और बीजेपी में नज़र आ रहा है। इसलिए मैं आज ये कह रहा हूं कि ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस दो हज़ार उन्नीस वाली गलती कर रही है। वही कांग्रेस जो अभी कुछ महीने पहले तक बीजेपी के सामने सबसे बड़ी थ्रेट बन के खड़ी थी और बीजेपी ने माना भी कि कांग्रेस सबसे बड़ी थ्रेट है, इसलिए सबसे ज़्यादा कोशिश यही हुई कि किसी भी तरह से इंडिया गठबंधन में जितने भी घटक कांग्रेस के आसपास जुड़े हैं उन सबको तोड़ दिया जाए। नीतीश कुमार से शुरुआत हुई, जयंत चौधरी को तोड़ा गया, अब उद्धव ठाकरे को किनारे करने की कोशिश की जा रही है, आम आदमी पार्टी को कोशिश की जा रही है किनारे करने की और ममता बनर्जी को भी अलग करने की कोशिश की जा रही है। इसका मतलब साफ था कि बीजेपी को कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन से खतरा महसूस हो रहा था।
इंडिया गठबंधन को कमजोर करके बीजेपी अपना कुनबा बढ़ा रही है। उसके पीछे एक बहुत बड़ी स्ट्रेटजी है, उस पर भी आऊँगा, उसका एक बहुत बड़ी वजह है क्यों ये सब किया जा रहा है। लेकिन उससे पहले ज़रा कांग्रेस की बात कर लें। क्यों मुझे लग रहा है कि कांग्रेस 2019 वाली गलती कर रही है। आपको मालूम है कि 2019 में कांग्रेस ने क्या गलती की थी जो कांग्रेस के लिए बहुत बुरी तरह से बैकफायर हुई थी। वो था राफेल का मुद्दा और rahul gandhi का वो नारा कि चौकीदार चोर है। उस चौकीदार चोर है के नारे को किस तरह से अपने डिफेंस में प्रधानमंत्री मोदी ने घुमा दिया था, किस तरह से उसे अपनी ताकत बना लिया था, ये हमने देखा। और कांग्रेस को किस तरह से ये नारा बहुत बुरी तरह से पड़ा था, बहुत बुरी तरह से कांग्रेस के लिए नुकसानदेह साबित हुआ था। कुछ इसी तरह का अभी मुझे कांग्रेस उसी रास्ते पे जाती नजर आ रही है। एक तरफ आप देखिए, बीजेपी पिछले एक हफ्ते से 10 दिन से संसद हो या संसद के बाहर हो, लगातार प्रधानमंत्री मोदी हो चाहे अमित शाह हो, एक ही बात कर रहे हैं कि तीसरी टर्म हमारी कंफर्म है, तीसरी टर्म में हम क्या-क्या करने वाले हैं, ये देश तीसरी टर्म में क्या कहाँ जाने वाला है, हमारी इकॉनमी कहाँ जाने वाली है, क्या-क्या रोड मैप है बीजेपी के, के हिसाब से इस देश के सामने। लेकिन rahul gandhi और कांग्रेस सिर्फ एक चीज़ पे अटक गए हैं कि प्रधानमंत्री मोदी ओबीसी नहीं है, ये बाद में ओबीसी बने हैं, पहले ये जनरल कैटेगरी में थे। यानी एक ही मुद्दे के आसपास अब आप घूम के रहें। इसकी वजह से हो क्या रहा है कि बीजेपी नैरेटिव सेट कर रही है और कांग्रेस वही पुराने स्टाइल में बीजेपी के नैरेटिव की जो लकीर खींची हुई है उस लकीर को मिटाती नजर आ रही है। ये छः महीने पहले तक, यहाँ तक कि चार महीने पहले तक भी नहीं हो रहा था। चार महीने पहले तो ये सिचुएशन आ गई थी कि कांग्रेस नैरेटिव सेट कर रही थी और बीजेपी उस चक्रव्यूह में फंस रही थी। लेकिन अचानक से विधानसभा चुनाव के बाद पासा पलट गया। अब आलम यह है कि rahul gandhi ने अपनी bharat jodo nyay yatra को 10 दिन कम कर दिया है। जी हां, जिस उत्तर प्रदेश में माना जा रहा था कि rahul gandhi की न्याय यात्रा जब यहां से गुजरेगी तो कुछ महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेंगे, उस उत्तर प्रदेश में भी rahul gandhi ने सुना है कि यात्रा 5 दिन घटाकर 11 दिन से सिर्फ 6 दिन की कर दी है। सिर्फ किस वजह से कि जो जयंत चौधरी इंडिया गठबंधन से बाहर निकल गए हैं। अगर उस वजह से rahul gandhi की यात्रा पे असर पड़ रहा है तो बीजेपी कहीं ना कहीं अपने मकसद में कामयाब हो रही है और कांग्रेस बीजेपी के हाथ में खेल रही है।
सबसे पहला सवाल तो ये है कि अगर rahul gandhi को जैसे कहा जा रहा है कि rahul gandhi अपनी यात्रा इसलिए कम कर रहे हैं कि दिल्ली में बैठ के उन्हें अब चुनाव के मद्देनज़र रणनीतियां बनानी है, उनका वहां होना ज़रूरी है, तो क्या ये बात कांग्रेस को ये यात्रा शुरू करने से पहले नहीं मालूम थी कि ये यात्रा इतने दिन चलेगी और इस बीच ये सब होना है? सब कुछ पहले से मालूम था ना, तो उसके बाद फिर इस यात्रा का ऐसा प्लान क्यों बनाया गया कि अब आधा करना पड़ रहा है, इसको छोटा करना पड़ रहा है? दूसरी बात, ये बात बिल्कुल सही है कि rahul gandhi पुरजोर कोशिश कर रहे हैं, rahul gandhi के एफर्ट में कोई कमी नहीं है, लेकिन आप अपने चारों तरफ नज़र उठा के देखिए कि rahul gandhi के अलावा कहीं कांग्रेस का कोई नेता कुछ और करता नज़र आ रहा है। क्या कांग्रेस को आगे बढ़ाना, कांग्रेस को जिताना अकेले rahul gandhi का काम है? क्या कांग्रेस अगर जीतेगी तो उसका फ़ायदा सिर्फ अकेले rahul gandhi को होगा? ऐसा तो नहीं है ना, पूरी कांग्रेस को होगा। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुबह देश के इस कोने में होते हैं तो शाम को उस कोने में होते हैं और दोपहर को किसी तीसरे कोने में, और दूसरी तरफ अमित शाह भी इसी तरह का मोर्चा संभाले हुए, बाकी बीजेपी के अपने मुख्यमंत्री। लेकिन कांग्रेस के नेता कहाँ पर हैं? या तो वो rahul gandhi के साथ हैं या फिर दिल्ली में बैठे हैं, वो भी तब जब चुनाव बिल्कुल दरवाजे पे खड़ा दस्तक दे रहा है। कांग्रेस के बहुत सारे नेता, अब आप कहेंगे कि मैं शायद अपनी तरफ से मनगढ़ंत कहानियां बना रहा हूं, लेकिन ऐसा नहीं है। हम पत्रकार हैं, हम अपनी तरफ से मनगढ़ंत कहानियां बना के एक नैरेटिव गढ़ने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम झूठा नैरेटिव बनाएंगे तो कल को नुकसान हमें ही है, आप हमारी बात पर नहीं विश्वास करेंगे। इसलिए मैं जो आपको बताता हूं वो कई जगह से कंफर्म करने के बाद, कई लोगों से बात करने के बाद ही बता रहा हूं। तो मैं आज आपको बताता हूं कि कांग्रेस के अंदर इस वक्त सोच क्या चल रही है। कांग्रेस के अंदर इस वक्त दरअसल मायूसी चल रही है। आपको मैं बता दूं, मायूसी ये चल रही है कि कांग्रेस के अंदर ऊपर से लेके नीचे तक ये मैसेज घर कर गया है कि rahul gandhi दरअसल 2024 की तैयारी नहीं कर रहे हैं, rahul gandhi 2029 की तैयारी कर रहे हैं। उसके लिए 2029 के लिए rahul gandhi अपने ब्रांड को बना रहे हैं, अपनी इमेज बिल्डिंग का काम कर रहे हैं। ये मैसेज ऊपर से नीचे तक चला गया है। दूसरा, कांग्रेस के अंदर जो एक सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है वो ये आ रही है कि कांग्रेस के अंदर जो अभी डिसीजन मेकिंग है, जो फैसले ले रहे हैं, जिनकी चल रही है, वो सब के सब वो लोग हैं जिनकी सोच लेफ्टिस्ट है। जी हाँ, जहां पूरी दुनिया से लेफ्टिस्ट सोच खत्म हो रही है, वहां माना जा रहा है कि कांग्रेस के अंदर लेफ्टिस्ट सोच हावी हो रही है। ये चेहरे आपके सामने हैं। ये चेहरे इस वक्त माना जा रहा है कि rahul gandhi और कांग्रेस को चला रहे हैं। केसी वेणुगोपाल, जयराम रमेश, ये तो चलो कांग्रेस की है, सीताराम येचुरी सीपीएम के और डी राजा सीपीआई के। और ये किसी से नहीं छुपाई कि rahul gandhi की सीताराम येचुरी के साथ खूब पटती है, डी राजा के साथ खूब पटती है। और जयराम रमेश, के सी वेणुगोपाल कितने ज़मीनी नेता हैं ये मैं कई बार आपको बता चुका हूं। और इसका एग्जाम्पल यहाँ भी मिलता है कि जब कल स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़बरदस्त एक कदम जो है, या आप चाल कहें, बीजेपी सरकार ने, प्रधानमंत्री मोदी ने की कि जब pvnarsimharao, chaudharycharansingh और स्वामीनाथन को भारत रत्न दे दिया, तो उसका स्वागत तो किया कांग्रेस ने, लेकिन उसके साथ जिस तरह के बयान जयराम रमेश जैसे नेता दे रहे हैं वो कांग्रेस का वजन और हल्का कर देते हैं।
देखिए, तीनों भारत रत्न थे, भारत रत्न हैं और भारत रत्न रहेंगे। स्वामीनाथन जी के बारे में मैं कहना चाहता हूं कि पांच साल से किसान संगठन मांग कर रहे हैं स्वामीनाथन फॉर्मूला लागू हो। एमएसपी, जब आप एमएसपी की घोषणा करते हैं, वो स्वामीनाथन जी ने एक फॉर्मूला दिया था। ये सरकार पांच साल से इनकार कर रही है इस फॉर्मूला को, और किसान संगठन मांग कर रहे हैं एमएसपी की कानूनी दर्जा दिया जाए। सं-, किसान संगठनों का आंदोलन हुआ, तीन काले कानून वापस लेने पड़े प्रधानमंत्री को, सात सौ किसान शहीद हुए, तो उस पर तो चुप्पी है प्रधानमंत्री और सरकार। भारत रत्न तो दे दिया, वो बिल्कुल साफ है, साफ, काबिल, काबिल है, हमारे हरित क्रांति के निर्माता थे, वैज्ञानिक निर्माता थे, उसमें कोई दो राय नहीं है। पर स्वामीनाथन फॉर्मूला ये पाखंडी है, हिपोक्रेसी है।
अब जब ऐसे लोग डिसीजन मेकिंग उसमें है, स्थिति में है कांग्रेस में, तो फिर कांग्रेस में दो फाट साफ नजर आ रही है। एक rahul gandhi कांग्रेस, एक वो कांग्रेस जो सोनिया गांधी की थी, यानी सोनिया गांधी की टीम में थी। अब कांग्रेस के अंदर से ये बात खूब निकल के आ रही है, हमें तो बहुत कांग्रेसियों ने बताया कि इसी वजह से ये जो कोटरी बन गई है rahul gandhi के आसपास और जो उनतीस की तैयारी कर रही है, उसी वजह से priyanka gandhi भी फिलहाल दूर बैठी हैं, चुपचाप घर बैठी हैं, यदा कदा एक्स पर लिख देती हैं कुछ। बाकी जिस तरह से priyanka gandhi को कांग्रेस का तुर्क का पत्ता बना के पेश किया जा रहा था, उस हिसाब से तो priyanka gandhi को आज रोज़ाना नई जगह पर लोगों के बीच जनसभाएं करते हुए होना चाहिए था, क्योंकि चुनाव बिल्कुल सिर पे है। लेकिन priyanka gandhi कहाँ बैठी है? घर बैठी है। वो इसीलिए बैठी है कि माना यह जा रहा है कि priyanka gandhi की राय भी अब rahul gandhi तक नहीं पहुंच पा रही है, या यूं कहें कि priyanka gandhi की राय को वो तवज्जो नहीं दी जा रही जो दी जानी चाहिए। अगर ये बात सही है, कुछ भी चाहे 10% ही सही है, तो कांग्रेस के लिए ये अच्छी खबर नहीं है। और मैंने भी ये सवाल तो जो उठाया था, क्योंकि मुझे भी थोड़ा अजीब तो लग रहा है कि चुनाव सिर पर है, बीजेपी का हर नेता चुनावी मैदान में है, हर नेता इस वक्त जीतने की कोशिश या पार्टी को जिताने की कोशिश कर रहा है, सरकार का एजेंडा आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। उस वक्त कांग्रेस के Priyanka gandhi जैसे नेता घर बैठे हैं, कोई जो है वो एक्टिविटी नहीं हो रही। ये थोड़ा सा हैरान तो करता है, परेशान भी करता है, कांग्रेस के लोगों को तो बहुत परेशान कर रहा है, क्योंकि मैसेज ये दिया जा रहा है कि इस कोटरी ने rahul gandhi के दिमाग में ये बात बिठा दी है कि 2024 तो डन एंड डस्टेड है, यानी 2024 तो हाथ से निकल चुका है, अब जो करना है 2029 के लिए अभी से तैयारी कर लीजिए। और कुछ-कुछ आपको झलक भी मिलती है इसकी। अब आप कहेंगे कि कॉमरेड तो कन्हैया कुमार भी है और लोग भी हैं जो आए हैं, सब आए हैं, ज़रूर आए हैं। Priyanka gandhi के जो सेक्रेटरी हैं वो भी कॉमरेड बैकग्राउंड से हैं। लेकिन जब आप कन्हैया कुमार को कहते हैं कि नेक्स्ट बिग थिंग है, पार्टी में युवा चेहरा है, उनको कांग्रेस आगे बढ़ाएगी, वो कांग्रेस के लिए भविष्य हैं, तो फिर मेरा सवाल ये है कि अगर ऐसा है तो कन्हैया कुमार bharat jodo nyay yatra में क्या कर रहे हैं? वहाँ उन्हें क्यों एक शोकेज या विजिटिंग कार्ड की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में जयराम रमेश के साथ बैठना है? क्यों नहीं उन्हें फील्ड में भेजा जाता? क्यों नहीं उन्हें ये बता दिया जाता कि आपको इस बार का लोकसभा चुनाव वहां से लड़ना है और उन्हें वहां भेज दीजिए, उन्हें काम करने दीजिए। या फिर यूथ कांग्रेस जिसके वो इंचार्ज बनाए गए एनएसयूआई के, उसको मोटिवेट करके उसको, उसको लेके एक स्ट्रेटेजी बनाने के लिए कन्हैया कुमार को क्यों नहीं कहा जा रहा? कन्हैया कुमार को bharat jodo nyay yatra में क्यों घुमा के उन्हें वेस्ट किया जा रहा है? ये भी तो ये इशारा ये मिलता है ना कि इस बार की तैयारी नहीं है, अगली बार के लिए तैयारी है। लेकिन इस सब के बीच में अगर कांग्रेस में ये सोच है, एक चीज़ है जो फिर कांग्रेस मिस कर रही है, वो ये कि 2024 तो आप जाने दे रहे हैं, क्या 2029 में इलेक्शन होंगे? सबसे पहला सवाल तो ये पूछना चाहिए ना अपने आप से। आपको क्या लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी जो दावा करते हैं कि 370 बीजेपी जीतेंगे और एनडीए 400 जीतेगा, वो अपने साथ ये कुनबा क्यों जोड़ रहे हैं? कल भी मैंने बात की थी, क्या उन्हें अपनी कैपेबिलिटी पे दम नहीं है या विश्वास नहीं है? विश्वास तो है, लेकिन उसके बावजूद अपने कुनबे को और बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। आज कोई काला चोर भी अगर उन्हें लगेगा कि उनको फ़ायदा पहुंचा सकता, उसको साथ लेने के लिए तैयार है। इस चक्कर में भारत रत्न भी बांट दिए। क्यों?
वो इसलिए कि अगर जितना बड़ा परिवार लेके तीसरी टर्म में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे, उनका काम उतना ही आसान होगा। यहां सवाल लोकसभा का नहीं है। लोकसभा में बीजेपी जानती है कि एनडीए के पास इतनी ताकत होगी कि जो चाहे वो पास करा सकती है। मामला है राज्यसभा का, क्योंकि राज्यसभा में पिछली बार भी बीजेपी के या एनडीए की संख्या कम थी तो उन्हें कई चीज़ें अटक गई, उनकी कई चीज़ें पास कराने में उन्हें मुश्किलें हुई। लेकिन इस बार वो रास्ता साफ करना चाहते हैं प्रधानमंत्री, इसलिए सभी को अपने साथ लेना चाहते हैं कि ताकि राज्यसभा में भी उनके पास कंफर्टेबल नंबर हो। अब जब दोनों सदनों में आपके पास कंफर्टेबल नंबर होगा तो छोटे-मोटे बिल तो क्या, अगर आपको संविधान भी बदलना होगा तो भी मुश्किल नहीं होगी। और अगर इस सरकार ने तीसरी टर्म में कुछ ऐसा कर दिया कि जब तक मोदी हैं तब तक मोदी ही हैं, उनके बाद कोई तीसरा सोचे, तो फिर 29 की तैयारी का क्या फ़ायदा। तब चाहे rahul gandhi 29 तक सड़कों पे रहे, कोई फ़ायदा नहीं होगा जब सब कुछ बदल दिया जाएगा। इसलिए सवाल ये लाजमी है कि कौन कांग्रेस की स्ट्रेटजी बना रहा है, कौन rahul gandhi को आइडियाज़ दे रहा है, क्योंकि फिर मैं कह रहा हूं कि शख्स मेहनत तो इतनी कर रहा है कि जिसका कोई हिसाब नहीं। अगर rahul gandhi की जगह कोई और नेता होता कांग्रेस का तो शायद अब तक थक हार के घर बैठ चुका होता। इतनी मेहनत करने वाला नेता किसी भी पार्टी में फ़िलहाल तो नहीं है। और कहीं उनके पास प्रधानमंत्री मोदी वाला प्रचार तंत्र और एक जो कहते हैं ना भाषण देने की कला होती तो शायद rahul gandhi के आसपास भी इस वक्त कोई नेता नहीं होता। इतना हार्ड वर्क वो कर रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ आ रही है कि rahul gandhi हार्ड वर्क कर रहे हैं, जबकि ज़रूरत इस वक्त मोदी की तरह स्मार्ट वर्क करने की है, क्योंकि हार्ड वर्क पे नहीं कर रहा, स्मार्ट वर्क अभी पे कर रहा है। लेकिन जो उनके सलाहकार हैं वो उन्हें हार्ड वर्क पे लगाए हुए हैं ताकि अभी मेहनत करो, 5 साल बाद इसका फल मिलेगा। फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये तो ऊपर वाला ही जानता है। इसलिए कांग्रेस के अंदर भी आप भी देखोगे कि जितने नेता हैं लोकसभा चुनाव की कोई तैयारी नहीं कर रहा। आधी से ज़्यादा कांग्रेस तो विधानसभा चुनाव की तैयारियों में लगे हैं, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे आपका महाराष्ट्र हो, चाहे उड़ीसा हो, वो जो 3-4 महीने बाद विधानसभा चुनाव होने उसकी तैयारियों में लगे हैं। एक कोठरी मैंने आपको पहले दिखाई, एक दूसरी कोठरी मैं आपको बताता हूँ जो हरियाणा में इस वक्त लगी हुई है। हरियाणा में एक नए एस आर के चल रहे हैं। जी हाँ, एसआरके कौन है? शैलजा, रणदीप सुरजेवाला और किरण चौधरी, ये तीन चेहरे। और ये तीन चेहरे पूरे हरियाणा में घूम रहे हैं, एक यात्रा निकाल रहे हैं। मकसद लोकसभा चुनाव जीतना नहीं है, दिखावा तो लोकसभा चुनाव का, लेकिन मकसद लोकसभा चुनाव इनका नहीं है। मकसद है उसके बाद जो विधानसभा चुनाव होने दो महीने बाद, उसमें अपने आप को मजबूत करना और अपने लोग खड़े करना, ताकि टिकट बंटवारे के टाइम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सामने ये खड़े हो पाए। यानी दिख रहा है अभी हमें बाहर बैठे दिख रहा है कि हरियाणा में जहां इस वक्त कांग्रेस बहुत मजबूत स्थिति में दिख रहा है कि विधानसभा चुनाव में हरियाणा भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अगुवाई में जीत सकती है, वहां पर दो फाड़ गुटबाजी के बीज सरेआम बोए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी कांग्रेस हाईकमान कुछ नहीं कर रही। और ये देखिएगा, ये सारी कवायद भूपेंद्र सिंह हुड्डा को नीचे लगाने की है। और मैं आपको एक चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ, हरियाणा में मैंने 10 साल काम किया, पत्रकारिता की है, गली गली गांव गांव उस प्रदेश का अच्छी तरह से जानता हूँ, तो उस आधार पे कह सकता हूँ कि इस वक्त अगर हरियाणा में कांग्रेस को कोई वापस ला सकता है तो वो है जाट। और जाटों का इस वक्त कांग्रेस के पास एक ही सबसे बड़ा चेहरा है, वो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा। अगर हुड्डा को साइडलाइन किया तो आप भूल जाइए कि जाट कांग्रेस के साथ आएगा, क्योंकि कहने को तो रणदीप सुरजेवाला भी जाट हैं, लेकिन आज की डेट में बिना भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लोकसभा चुनाव तो छोड़िए, किरण चौधरी अगर छोड़ दिया जाए तो शैलजा और रणदीप सुरजेवाला तो विधानसभा चुनाव भी बिना हुड्डा की मदद के नहीं जीत सकते, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। ये चल रहा है, लेकिन कांग्रेस में फिलहाल इस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। तो क्या इनको भी समझ में आ गया है कि दरअसल लोकसभा तो उनतीस में लड़नी है, उससे पहले क्यों ना विधानसभा में अपनी अपनी टिकट या अपने अपने लोगों की टिकट पक्की की जाए। उधर महाराष्ट्र में बाबा सिद्दीकी जैसा नेता आपको छोड़ के चला गया, इतना सीनियर नेता, उसके बावजूद ध्यान नहीं है लोकसभा चुनाव पे, तो बिल्कुल भी नहीं है। वहाँ भी एक ही कवायद है कि विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को अगुवाई कौन करेगा, कांग्रेस का चेहरा कौन होगा। वहाँ पर पृथ्वीराज चौहान हो, चाहे अशोक चौहान हो, चाहे नाना पटोले हो, फिलहाल इस चीज़ की सेटिंग में लगे हैं कि विधानसभा चुनाव में वो अपने लोगों को कितनी टिकट दिला पाते हैं। लोकसभा चुनाव के लिए मैंने सुना है महाराष्ट्र में कोई इंटरेस्टेड नहीं दिख रहा है। अपने इस राज्य की बात करता हूं जहां मैं खड़ा हूं अभी, हिमाचल, चार लोकसभा सीट है।
आपको सच बताता हूं मैं, चार लोकसभा सीट के लिए कांग्रेस को अभी सूटेबल कैंडिडेट भी नहीं मिल रहे हैं, जबकि सरकार कांग्रेस की है यहाँ पर, और जो सूटेबल कैंडिडेट लग रहे हैं वो चुनाव लड़ने के मूड में नहीं है। ये हालत हो गई है कांग्रेस की। वो इसलिए कि जो भारत जोड़ो यात्रा से rahul gandhi ने उम्मीद जताई थी, कांग्रेस के अंदर नया जोश भरा था, वो जोश धीरे-धीरे ठंडा होता गया और उस जोश को बनाए रखने की किसी ने कोई कोशिश नहीं की। भारत जोड़ो यात्रा इतनी कामयाब हुई, उसके बावजूद कांग्रेस राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ क्यों हार गई? वो इसीलिए हारी कि जो भारत जोड़ो यात्रा ने मोमेंटम बनाया था, उस मोमेंटम को कायम रखने के लिए किसी नेता ने कोई काम नहीं किया, बल्कि कमलनाथ जैसे नेता ने तो अपनी मनमर्जी की, अशोक गहलोत ने अपनी मनमर्जी की। नतीजा आपके सामने है। और उस एक हार ने, उन तीन राज्यों की हार ने कैसे पूरा प्रोस्पेक्ट बदल दिया, किसी तरह से पूरा नैरेटिव बदल दिया इस देश में लोकसभा चुनाव को लेके। ऊपर से राम मंदिर का उस पर छौंका लग गया। तो अब आप देख ही रहे हैं कि क्या सीन इस वक्त चल रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि अगर कांग्रेस अब भी नहीं जग पा रही, अब भी कम से कम 100 का आंकड़ा पार करने की कोशिश नहीं करेगी, तो आप भूल जाइए फिर उसके बाद 29 में कुछ होने वाला है। मैं जानता हूं कि आज के इस वीडियो में बहुत सारे कांग्रेस समर्थक मुझे पसंद नहीं करेंगे, लेकिन सच्चाई को फेस करना सीखिए। सिर्फ और सिर्फ मोदी की बुराई करने से कोई चुनाव नहीं जीता सकता, बल्कि ये कहा जाता है, हिंदी में तो कहावत है कि आप जिसकी जितनी बुराई करोगे वो उतना ऊपर उठेगा। और जिसके पास नरेंद्र मोदी जैसा तंत्र हो वो तो डबल ऊपर उठता है, क्योंकि उसके प्रचार तंत्र उसे इतना बड़ा बना देते हैं कि आप समझिए पोस्टर में राम छोटे हो जाते हैं और मोदी बड़े हो जाते हैं। तो जब राम से बड़े मोदी बनाए जा सकते हैं तो फिर इस हिंदुस्तान से बड़े क्यों नहीं बनाए जा सकते। फिलहाल इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और आपको मेरी बातें अच्छी लगी हो चाहे बुरी लगी हो, कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।